आप टेख्निकली बाहर के बाहर के बाहर के बाहर के बाहर के बाध कर साथ और एक कार को फ्लागडाउन किया जिससे चार रूपीयों को डिटेइन करने और उनको अरेस्ट करने के उपर एक किलो हेरोईन रेकावर की गई इसी बीच पुलिस को मुकबर नेगुप्त सूचना दी की देहा कालोनी सीटी निवासी अंजली रेखा और अनवर उर्फ अभी हैरोईन सप्लाई करने का धंदा करते हैं विकिराय की शिफ्ट कार में दिल्ली से हिरोईन लेने गए हुए हैं थोड़ी देर में शहबाद की तरफ से डेहा कालोनी की तरफ जाएंगे पुलिस ने शास्त्री कालोनी कट पर नाकाबंदी करके आरोपियों को काबू कर लिया पुस्ताच भी सामने आया कि आरोपी दिल्ली से हैरोईन खरीद कर अंबाला में सप्लाई कर रहे थे पड़ाव थाना पुलिस ने चारो आरोपियों के खिलाव NDPS Act के तहट केसदर्ज किया है पुस्ताच के लिए CIA ने आरोपियों को तीन दिन की पुलिस रिमांट पर लिया है एस्पी ने बताया कि ड्राईवर राजबीर और राजु वै उसकी गाड़ी की तलाशी लेने पर कोई नशीला पदार्थ बरामद नहीं हुआ पुस्ताच में शंभू रेलवे स्टेशन जिला पट्याला निवासी ड्राईवर राजबीर ने बताया कि बहर नशे के दंदे के संदिप्त लोगों को 15,000 रुपे में किराय पर गाड़ी उपलब्द कराता है अरोपी ड्राईवर के पिता रेलवे में चोथी श्रेणी करमचारी है पोलिस द्वारा गाड़ी में बैठी अंजली वैरेखा के पर्स की तलाशी लेने पर 300-300 ग्राम हैरोईन बरामद हुई अरोपी अन्वर उर्फ अभी की तलाशी लेने पर जेव से 400 ग्राम हैरोईन बरामद हुई इसकी कीमत करीब 5 करोड रुपे है आरोपियों के पारिवारिक सदस्य भी नशे के कारूबार में सनलिप्ट एसपी जगदीब सिंग ने बताया कि चारो आरोपियों का पहले भी अपराधिक रिकॉर्ड है ये आरोपी पहले लंबे समय से काफी सक्लिय है पुलिस आरोपियों का रिकॉर्ड खंगाल रही है पुलिस जल्द ही हेरोईन के सप्लायर तक पहुंचेगी एस्पीन बताए कि आरोपियों की पारिवारिक सदस्य भी नशे के धंदे में सनलिप्थ है पुलिस जंद ही अन्य आरोपियों को भी गिराफ्तार करेगी हमने कुछ हमारे पास मुखबरे खास से सूचना पराप्त हुई थी जिसके उपर हमने CIA 2 के इंस्पेक्टर संदीब के नितरत्व में एक टीम का गठन किया था उसी की उपर कारवाई करते हुए CIA 2 की टीम को एक बड़ी काम्याबी हासिल हुई जिसके अंदर इन्होंने पास पर्दार और अरोपियों को डितेन करने और उनको औरेस्ट करने के ऊपर एक किलो हेरोईन रिकावर की गई जो अरोपियां उनकी डेटेल्स इस परकार से हैं अनवर उर्फ अभी जो की डेहा कॉलोनी अंबाला शहर का रहने वाला इन सब की जो भी एक्यूस्त है कि इनुसार की गई और इससे अनवर से 400 ग्राम हैरोईन ब्रामद भी इसी प्रकार जो कारचालक राजबीर और फराजू है ये क्वाटर नमबर एक शंबू रेलवे स्टेशन जला पटेयला का रहने वाला है अंजली निवासी डेहा कॉलनी तीसरी तीसरा अक्यूज्ड ये लेडी थी और इससे 300 ग्राम हैरोईन ब्रामद की गई और चौथा अक्यूज्ड है रेखा निवासी डेहा कॉलनी अंबाला शहर इससे भी हमें 300 ग्राम हैरोईन इससे ब्रामद भी इस घटना करम की पूरी हम हमने पड़ाओ थाने के अंदर F.R. 327 हमने N.D.P.S. Act के अंदर दरज किया और इनको हमने पेश करके हमने इनको तीन दिन के पुलिस रिमांट पे लिया और इनसे फर्दर पूछताच की जाएगी तांकि हम जो सोर्स है इस पूरी बड़ी कंसाइनमेंट का उसका पता लगा स करके हैं और जो इनके फर्दर डिस्ट्रिब्यूटर थे उनके बारे में इसे गहनता से पूछताच की जा सके जो अभी तक की पूछताच की गई है उसके अंदर ये पता लगा है कि इन सब भी चारी चारों अरूपियों के पहले भी अपरादिक रिकॉर्ड रहा है इनके पर पहले भी क्रिमिनल केसे इनके उपर दर जाएं और जो इनका ये टीम थी ये काफी टाइम से काम कर रही थी और ये जो खास तोर पर ये इनके साथ जो कार चालक ड्राइवर राजवीर था ये हर चक करके 15,000 रुपे चार्ज करता था कंसाइनमेंट को लियाने के लिए इनके साथ और ये एक रिल्वे इंपलाई क्लास फोर जो की रिल्वे शंबू में पॉस्टेड है उसी के कौर्टर में रहता है और उसी का लड़का है ये और बाकियों की भी जो क्रिमिनल हिस्ट्रिया वो हम केसिस एक बार सारे वेरिफाय करवा रहे हैं और जो भी आगे फर्दर फैक्ट्स आएंगे आप से सांजी किया जाएंगे इनकी पूरी जैसे मैंने बताया कि अभी ज्यादा डिटेल्स हम आप से शेयर नहीं कर पाएंगे क्योंकि हम चाते हैं कि इसके बिल्कुल सोर्स तक पहुंचे तो हम एक्जाक्ट डिटेल्स जो हैं कि इसका कौन सा सूर्स था कहां से लेकर आ रहे थे वो अभी हम हमारी कोशिश है हमारी टीम्स अभी भी उनकी उपर काम कर रही हैं तो हम इनके पूलिस रोमान के दुरान हम कोशिश करेंगे कि उनके उन तक भी हम पहुंच पाएंगे तो जैसे जैसे तुफ्तिश आके बढ़ेगी तो को डीटेल्स भी आप से शेयर की जाएंगी सर्म अभाला भी मिला इंसे नहीं वेपन बगड़ा तो नहीं मिला इंसे कोई भी सर्म अभाला की टेहा को लोनी नसे का गड़ बनता जा रहा हैं जी बिलकुल यह जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि इनके परिवारिक सदस् जो पुराने टाइम से इस इलीगल वेपार के साथ ट्रेडिंग के साथ इलिसिट ड्रग ट्रेड ट्रेडिंग के साथ जो संबंद रखते हैं तो हम हमारे पास और इन से सूचना इनकी पूचताश में हमारे साथ इनोंने जो सांजी किया उसकी उपर फुर्दर हम काम और पहले भी हमने काफी भड़े स्तर की उपर डेहा कॉलनी जो केंट की है वहां पे भी काम किया और रिसेंटली हमने डेहा कॉलनी जो सिटी की है वहां पे भी हमने चाहे नाके लगाने पड़ें उसको रेगुलेट करने के लिए चाहे वहां पे कॉम्बिंग उपरेशन कर पुलिस की अचीवमेंट है एंडीपियस के खिलाफ उसके अंदर हमने लगबग तीन किलो छे गराम हैरोईन अभी तक हम बरामद कर चुके हैं 9 किलो 995 गराम हम अफीम बराबबत कर चुके हैं और 3 क्वेंटल 9 किलो गराम चुरा पोस्त पुलिस ने अभी तक बरामद किया है 7 किलो 911 गराम गांजा बरामद हुआ है 220 गराम जरस बरामद किया है लगबग 65,000 नशीली गोलियां बरामद किया है लगपक 98-100 नशीले कैपसुल, 1950 नशीले इंजेक्शन और 95 सिरप की बोटल्स हमने रिकवर की हैं कुल हमने 92 एफ पाई यार्ज दर्ज करके 111 आरोपियों को हमने सलाखों के पीछे डाला है और इसके अलावा जो हमारी प्रॉपर्टी अटैच्मेंट का महिम है उसके अंदर भी हमने अभी तक जो पांच बड़े तसकर जो बड़े लेवल की तसकरी करते थे उनकी प्रॉपर्टी अटैच्मेंट की कारवाई की है अदेखिए कोई मतलब की जो कानून की प्रक्रिया है उसके हिसाब से जिन लोगों ने illegal constructions कर रखी है तो definitely जो local corporation और committees हैं उनके साथ coordinate करके जो illegal structures किसी ने बना रखी हैं तो उसके खिलाफ भी कारवाई की जाएगी और जिनों ने इस मलब की गलत काम के थरू ये लोगों का भविश्य खराब करके लोगों की बच्चों की जान लेकर और ये नशे का धंदा करके जिनों ने अपनी मलब घर भरे हैं और properties बनाई हैं उनको भी हम attach करने का काम करेंगे टोटल वैली उसकी राउंड फॉर सी आर के असपास है जी आपस में ये रेलिटिव जी हैं ये